हेलो जय हिंद एवरीवन, कैसे हो? I hope सभी लोग बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। Welcome to ADA Anand defence academy. आप लोग सोच रहे होंगे कि एडीए कब से हो गया भाई, तो सच बता रहा हूँ तो Navy Pur डिफेंस एकेडमी चैनल का नाम था पहले, क्या है ना कि उसको बदलकर एडीए किया गया Anand Defence Academy, कुछ रीजंस की वजह से। रीजंस क्या है आप खुद सोच सकते हैं। इंडियन नेवी की तरफ से बोला गया कि Navy Pur डिफेंस एकेडमी चैनल को आप आनंद जी बदल दीजिए, तो मैंने इस चीज़ को मैं मैंने सोचा कि नहीं, इससे जब बातें बोली जा रही हैं बदल देने का, तो मैं चेंज कर दिया, Anand Defence Academy कर दिया हूँ एडीए। कैसा है नाम एक बार ज़रूर बताइएगा, अगर आपका कोई सजेशन है तो आप मुझे बताइएगा। और हाँ, जो लोग भी मुझसे जुड़कर काम करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि थोड़ी बहुत आनंद भाई की हेल्प करूँ, क्या है ना कि मैं टेक्निकली उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हूँ जितना होना चाहिए, आप लोग की ज़रूरत है। जैसे मान लीजिए कोई पीपीटी बनाना जानता है तो मुझे पढ़ाने में बहुत मजबूती होगी, और कोई थंबनेल बनाना जानता है या फिर कोई वीडियो डालना जानता है, तो वो सभी लोगों की ज़रूरत है। आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं इस वीडियो में हम लोग जानेंगे NAVY STAGE 2 का। देखिए सबसे पहले NAVY STAGE 2 का दो दो हज़ार चौबीस बैच का रिजल्ट कब आएगा और कट ऑफ क्या होने वाली है, और ठीक है ना 25 बैच का भी हम लोग देख लेंगे, दो दो हज़ार चौबीस बैच का भी देख लेंगे। और हाँ एक चीज़ और, मेडिकल असिस्टेंट का भी देखेंगे, बात करेंगे, ठीक है ना। सबसे पहले हम लोग जानेंगे नेवी एमआर और एसएसआर। नेवी एसएसआर और नेवी एमआर का हम लोग चर्चा करने वाले हैं। देखिए इसका मेरिट कब आने वाला है, तो इसका मेरिट मिड मिड अक्टूबर में बोला गया था, ठीक है ना, मिड अक्टूबर में बोला गया था। और अभी आपको पता है कि मिड अभी शुरुआत हो चुका है, ठीक है ना, मिड अभी ख़त्म भी होने वाला है, दो चार दिन का समय है। तो मेरे भाई मिड ऐसा नहीं है कि मिड अक्टूबर का मतलब होता है दस तारीख को आ जाएगा, नहीं मेरे भाई आप वेट करिए, तेईस, तेईस अक्टूबर तक का आप वेट करिए, आपको अच्छा गुड न्यूज़ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। तेईस अक्टूबर से पहले पहले आपको कुछ ना कुछ अपडेट दे दिया जाएगा, ध्यान दीजिएगा। या फिर तेईस अक्टूबर से पहले आपका रिजल्ट ही डिक्लेयर कर दिया जाएगा, फाइनल रिजल्ट, ठीक है। और बात करते हैं कि और मेडिकल असिस्टेंट वालों का भी रिजल्ट अभी बन रहा है। क्या है ना कि मेडिकल असिस्टेंट वाले जितने भी कैंडिडेट हैं ना, मेडिकल असिस्टेंट, इनका अभी क्या चल रहा है, इनका अभी री मेडिकल चल रहा है, ठीक है ना, री मेडिकल चल रहा है, आरएमई चल रहा है। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी देखिए म्यूजिशियन वाले कैंडिडेट जो, जो म्यूजिशियन वाले कैंडिडेट हैं तो इनका ज्वाइनिंग जो है छः नवंबर से हो रहा है, ठीक है। जैसा मैंने बोला था कि नवंबर के छः तारीख से ज्वाइनिंग स्टार्ट है, मैंने पहले भी बोल दिया है, ठीक है ना। आपके आसपास कोई भी म्यूजिक वाला बंदा होगा जो नेवी का म्यूजिशियन भर्ती देख रहा है, तो आप उनसे पूछिएगा कि बाबू आपका ज्वाइनिंग कब है या भाई आपका ज्वाइनिंग कब है, वो आपको बताएगा कि छः नवंबर से मेरी ज्वाइनिंग है। आपका ज्वाइनिंग कब हो सकता है भाई? आपका ज्वाइनिंग जो है एमआर और एसएसआर वाले कैंडिडेट की ज्वाइनिंग लगभग लगभग दस तारीख के आसपास होगा, ठीक है। दस नवंबर के आसपास सबका ज्वाइनिंग हो जाएगा। मेडिकल असिस्टेंट का ज्वाइनिंग पंद्रह नवंबर से होगा, ठीक है। थोड़ा सा देखिए, ये जो चीज़ें हैं ना, ये टेंटेटिव डेट है, इसको सुधार किया जा सकता है। दो तीन दिन आगे पीछे करना कोई मतलब ये वो नहीं है कि नहीं हो सकता, एकदम फिक्स है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो ध्यान दीजिए, आप लोग वेट करिए, जितने भी नेवी एमआर और एसएसआर का वेट कर रहे हैं, एसएसआर वाले कैंडिडेट हैं, प्लीज़ आप तेईस तारीख को वेट करिए। तेईस अक्टूबर को कुछ ना कुछ अपडेट आपको आ जाएगा, ठीक है। तेईस अक्टूबर से पहले ही आपको रिजल्ट देखने को भी मिल सकता है, लेकिन आप कम से कम तेईस अक्टूबर तक का वेट करिए। मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि तेईस तारीख जो है ना, नेवी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। भाई जब से मैं नेवी को देख रहा हूँ, इंडियन नेवी के रिक्रूटमेंट देख रहा हूँ, मैं खुद भर्ती प्रक्रिया का हिस्सा रहता हूँ, तो मुझे इस चीज़ को अ, मैंने रियलाइज़ किया कि तेईस तारीख, अ, जैसे क्या है ना कि लास्ट वीक के का फर्स्ट डे है और तेईस तारीख को ही मतलब बहुत बार रिजल्ट आया है या फिर मेरिट वगैरह आया है, तो मैं चाहता हूँ कि एक बार आप तेईस तारीख तक वेट कर लीजिए। बाकी कुछ भी अगर कंफर्म अपडेट आता है तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। साथ ही चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को दबाकर शेयर करना है। बाकी बात है कि नेवी एमआर और एसएसआर की पढ़ाई करना चाहते हैं, आप फिर से तैयारी करना चाहते हैं, तो बस हम लोग का जो एप्लीकेशन है आप वहाँ से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। और हम लोग का जो बुक है, ई बुक आ गया है, आप वहाँ से भी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके लिए जो भी चीज़ें यहाँ पर की जाएगी एकदम से बेस्ट होगा। और तो समझ गए ना, उम्मीद करता हूँ कि नेवी एमआर और एसएसआर का कट ऑफ क्या रहेगा। तो देखिए हाइजीनिस्ट का कट ऑफ कम से कम हाइजीनिस्ट का कट ऑफ तीस नंबर रहेगा, मिनिमम तीस नंबर हाइजीनिस्ट का रहेगा। स्टीवर्ड का बत्तीस नंबर तक रहेगा, स्टीवर्ड का बत्तीस नंबर तक रहेगा। और सैफ का कितना रहेगा, सैफ का यही तैंतीस नंबर तक कट ऑफ हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा। थोड़ा सा कट ऑफ ये जो मैं बोल दिया ना, ये सबसे हाई कट ऑफ बता दिया, इससे ज़्यादा कभी नहीं जाएगा, ठीक है ना, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। एसएसआर का मैं बात करता हूँ तो जो, जो प्रीवियस कट ऑफ था ना, जो पहले के कट ऑफ था ना, वही कट ऑफ रहने वाला है। जो पिछला साल स्टेज टू का कट ऑफ था वही रहेगा। सो ध्यान दीजिए, ज़्यादा घबराइए मत, बस दो चार दिन का बात है, आप लोग वेट करिए। और हाँ, एक चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगा, देखिए वेट नहीं हो रहा है, इंतज़ार नहीं हो रहा है, एक काम करिए, डेली जो फिजिकल एक्टिविटी है ना, डेली सुबह ग्राउंड में जाइए, फिजिकल करिए। फिजिकल करने से क्या होगा कि दो तीन घंटा तो आपका ऐसे ही मतलब निकल जाएगा। और प्लस में जब फिजिकल करोगे तो रेस्ट भी आपको चाहिए। तो दिन का आधा दिन एकदम ऐसे ही ख़त्म हो गया और फिजिकल करने से आपको स्ट्रेस वगैरह सब कुछ आपका बॉडी नॉर्मल होगा। तो ठीक है ना। तो और हाँ, ये चीज़ अगर आप फिजिकली आप स्ट्रॉन्ग रहते हैं ना तो आपको ट्रेनिंग में ना, आपको ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेगा। क्या है ना कि आपको ट्रेनिंग में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, ठीक है ना। तो इतना कुछ समझ गए। तो वेट कर लीजिए तेईस अक्टूबर तक, बाकी आपका JOINING LETTER आपके हाथ में होगा। और ठीक है, फिर वो JOINING LETTER जहाँ फेंकना होगा, जहाँ फेंक कर मारना होगा, आप वहाँ फेंक कर मार सकते हैं। समझ रहे हैं ना क्या कह रहा हूँ। तो बस आप वेट कर लीजिए एक बार अपने लव लेटर का। तेईस अक्टूबर, तेईस अक्टूबर जो है ना, ये डेट आप मान लीजिए, ये एक तरीके से क्रूशियल डेट मान सकते हैं, ठीक है ना। हमारा लास्ट टाइम जब ज्वाइनिंग आया था तो तेईस तारीख को ही आया था। तो तेईस मेरे ख्याल से ऐसा है कि ये तेईस तारीख को आना चाहिए। अगर देते, दे देते हैं तो, नहीं भी देते हैं तो तेईस से पहले भी आ सकता है, और या फिर थोड़ा सा डिले होगा तो मैं आपको बताऊंगा, अपडेट दे दूंगा। बाकी आपको घबराना नहीं है, जो कट ऑफ है बिल्कुल लो, मतलब लो उतना भी नहीं रहेगा। हाँ, जितना कट ऑफ रहता है उतना ठीक ठाक कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा। उम्मीद है सबका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि बहुत कम बच्चे फिजिकल क्वालिफाई किए हैं। उसके बाद मेडिकल भी बहुत कम बच्चे, री मेडिकल का रेशियो बहुत ही ख़राब था इस बार। तो फिजिकल और मेडिकल और एग्ज़ाम, ये तीनों में जो पास करेंगे उन्हीं बच्चों को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। तो ऐसे बच्चों की संख्या जो है बहुत कम है। सो उम्मीद करता हूँ कि देखिए दो दो हज़ार चौबीस बैच में लगभग ढाई हज़ार, ढाई हज़ार नहीं, दो हज़ार से लेकर, दो हज़ार से लेकर ढाई हज़ार, दो हज़ार से लेकर ढाई हज़ार जो, जो ढाई हज़ार सिपाही हैं एकदम बहाल होंगे, ठीक है ना। उसके बाद क्या होगा, जीरो एक दो हज़ार पच्चीस बैच में फिर से ढाई हज़ार, मतलब पाँच हज़ार। अभी देखिए बयालीस सौ मिनिमम, कम से कम बयालीस सौ सेलर जो है ना, बयालीस सौ सेलर मिनिमम और मैक्सिमम पाँच हज़ार तक ज्वाइनिंग करवा सकते हैं, ठीक है ना। इतनी कैपेसिटी है इनकी। तो कहने का मतलब है, तो आप देखिए कैंडिडेट कितने हैं, टोटल कैंडिडेट्स हैं नौ हज़ार। टोटल कितने कैंडिडेट्स बचे हैं, नौ हज़ार, नौ हज़ार कैंडिडेट हैं जो कि फिजिकल, मेडिकल और एग्ज़ाम तीनों क्वालिफाई किए हैं, ठीक है ना। तीन ही कैंडिडेट्स में कंपटीशन है, ठीक है दोस्त। इतना कुछ समझ गए होंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।